तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं कि stone is projected thirty degree with horizontal. अगर मैं हॉरिजेंटल से किसी, किसी स्टोन को प्रोजेक्ट कर देता हूँ, तो चलो मैंने हॉरिजेंटल से किसी स्टोन को प्रोजेक्ट कर दिया, तो अगर मैं हॉरिजेंटल से किसी स्टोन को प्रोजेक्ट कर दिया और वो एंगल कुछ ऐसा है, ए एंगल क्या है भाई 30 डिग्री है, theta is equal to 30 degree पर हमने किसी स्टोन को प्रोजेक्ट कर दिया तो वो कुछ ऐसे पैराबोलिक पाथ पे जाएगा, ये पैराबोला ऐसे फॉलो करेगा और यहाँ आके हिट करेगा। The ratio of the kinetic energy at the point of projection, मतलब ये जो ओ पॉइंट है इसको मैं फर्स्ट पॉइंट बोलता हूँ, तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट है और to the kinetic energy highest point, ये जो है हाईएस्ट पॉइंट है, तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी जो है वो 2 है। तो ये कह रहे हैं कि काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट और 2 का हमें रेशियो लेना है भाई। तो काइनेटिक एनर्जी मान लो यू से प्रोजेक्ट हुआ था, तो यहाँ स्पीड कितनी होती है, यहाँ पर होती है यू कॉस 45। बहुत सारे बच्चे यहाँ जीरो ले लेते हैं तो वो क्या करते हैं, ब्लंडर करते हैं, गलती करते हैं। यहाँ पर वाई एक्सिस में, वाई एक्सिस में वेलोसिटी जीरो है ना, एक्स में थोड़ी जीरो है मेरे भाई। तो यहाँ से अब तुम देखे हुए तो kinetic energy initially O point पे देखोगे तो half M U square, this is the this is the kinetic energy at the equation first origin पे। अब काइनेटिक एनर्जी जो है दूसरे टॉप पॉइंट पे तुम देखोगे तो वहाँ आ जाएगा half M velocity U dash का स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा हाफ एम और स्पीड यू कॉस 45 का स्क्वायर आ जाएगा। तो यू कॉस 45 का स्क्वायर मतलब यहाँ से वन बाई रूट टू, अरे भाई वो यहाँ से तुम देखोगे kinetic energy at highest point जो है एंगल 45 नहीं थर्टी, ये एंगल 30 दिया ना, तो एंगल गलती हो गया तो भाई क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ये आ जाएगा 30, तो ये आ जाएगा 30, तो कॉस 30, तो कॉस 30 अगर तुम यहाँ रखोगे तो भाई कॉस 30, तो यहाँ से कॉस 30, तो कॉस 30 तो साइन 60 मतलब रूट थ्री बाई टू, तो ऊपर आ जाएगा थ्री बाई फोर और एक हाफ एम यू स्क्वायर कोपचे में ले लूँ इक्वेशन नंबर 2। तो फर्स्ट से सेकेंड में डिवाइड कर दो, क्योंकि इन्होंने काइनेटिक एनर्जी जो पूछा था इनिशियल से फाइनल पूछा था, तो काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट पॉइंट पे और काइनेटिक एनर्जी टॉप पॉइंट पे सेकंड पॉइंट पे वो आ जाएगी। तो फर्स्ट पॉइंट पे कितनी थी, फर्स्ट पॉइंट पे हाफ एम यू स्क्वायर थी और दूसरे पॉइंट पे आ जाएगा 4, नीचे आ जाएगा 3 और हाफ एम यू स्क्वायर। तो हाफ एम यू स्क्वायर मतलब ये four by three is the final solution, four ratio three, that is fourth option सही है। Thanks for watching this video, bye bye, take care.